आईए जानते हैं शंत रामपाल जी महराज जी के शिश्य किस कारण से शंत रामपाल जी महराज जी को बगवान की शंग्या देते हैं तो क्या बताते हैं गुरू को कीजे डंडवतम कोटी कोटी पर नाम कीट न जाने भ्रंग को हो ऐसे गुरू कर लें आप समान के लें गुरू को बिंद कर जानी और रईयो सब्द समाए मिलें तो डंडवतम बंद गी ही नई पलपल जाने लगावे केते हैं गुरू जी मिलें जो डंडवत पर नाम करे हैं और चले जाओ तो पलपल याद राखे कुता हो गुरू देव का मुतिया मेरा नाम गले प्रेम की जेवडी जहां खें चोवा जाओं में यानि इतनी लगन बने आपका इतना मन फस जा गुरू जी के चरणों में जैसे परमात्मा कहते हैं मानत ना मुरा सादो मानत ना वन मुरा रे बार बार मैं ये समझा हूँ जग में जीवन ठोड़ा रे कहते सरन पड़े को गुरू से भाड़े और जैन का वालक बहुडा रे जैसे एक छोटा सा बच्चा एक छोटा सा वालक साथ पांट साथ महिने का और वो टट्टी पे साथ करका बुरा हल कर लेता है और मा आती है उसको भोला बच्चा उसको पता है उसके अंजान है उसको पता नहीं उसको उसे हेट नहीं करती है उसको नवाती है सनान कराती है कपड़े स्वच पैनाती है फिर सीने शो लगा कर दूज पिलाती है कहते है आप जी इतने बालक हो जो आपने पाप कमा लिये रिस्वत ले लेकर मिल आउट करके चोरी जारी करके सो चूट कपट करके आप आज इतने सने पड़े हो जैसे उचोटा सा बालक टटी फिसाब करके बुराल कर ले फिर रो आपने लगता हो तो इसी परकार इतने पाप कठे कर लिये आपने अब उनकी आपती से आपके पर आप रो रही हो ख़ट पा रहे हो फिर क्या बताती है सरन पड़े को गुरू से भाले जाने का बालक भोला रे कह कबीर तुम चर्ण से तरा खो जों सुई में डूरा रे कितना सटी को दार्ब दिया परमात्मा ने कि तुम ठीक है पाफ कर लिया अजान पने में बालक हो परमात्मा को पता हैं के बसकी बातनी काल ये जुलम करवा ही देता है फिर परमात्मा को आप आज ऐसे ही लगते हो जैसा मान बालक लगता है गुरू जी को ऐसी ही लगते हो आपके इससंग रुपी स्रोवर में आपका सब मलद हुआ जाता है ग्यान अटाया जाता है और राम नाम का साफ अनला का आपका सब मेल नास कर दिया जाता है आप जी ने क्या करना है कहते है सरन पड़े को गुरू से बाले जान के बालक बोला रहे कहे कबीर तुम तो चर्ण चित राको जौं सोई में डोरा रहे उसी के लिए यहां कह रहे हैं गुरू को विंद कर जानिये रहिये सब्द समाए मिले तो डंडवत बंद की ही नई पलपल धान लगावे गुरू को परमातमा की तुर मानिये अपना अत्मा गुरू जी भगवान नहीं हो क्योंकि परमातमा स्वेम आये थे तो परमातमा थे ही थे और अब इस दास के उपर करपा कर दी वही जो हना ओश दी जो परमातमा देने आये थे और वह अपने कंपाउडर ताइं दे दी मरीज का असर होगा ही होगा लाब होगा ही होगा वही मेडिसिन है तो कहते हैं कि आप ये सोच के कमपाउडर है इसकी दुआई तकी असर होगा तो 50% तो साइकलोजिक अफेक्ट आपको सौस्थ नहीं होने देगा तो यहां आप जी ने के विशे में कह रहे हैं इस दास के विशे में कि गुरू मानुस कर जानते तेनर के ये अंद वो हैं दुखी संसार में आग गए हम के फंद अपना अत्माओ गुरू जी बहले ही भगवान नहीं है परन्तु आपने भगवान सपोज करना पड़ेगा तब ही आपका ये समस्या हल होगी आपका ये परसन हलोगा मोख स्वाला जिस परकार गनीत में एक रण का स्वाल होता परसन होता है उस में मानना पड़ता है मान लीजिए मूल धन सोर रुपे और फिर उस से दर निकलाती है और फिर दर और वो मल्टिप्लाई करका मूल धन ऐसे प्राप्त होता है वो सो रुपे मूल धन नहीं होता मूल धन तो लाखों करोडों अर्बों में होता है लेकिन उस लाखों करोडों अर्बों वाले मूल धन को पाने के लिए सब से पहले मानना पड़ेगा मूल धन सो रुपे तब वो परसन हल होगा, ना हो को नी, इसी परकार है, परमात्मा कहते हैं, गुरु मानुस कर जानते हैं, तेनर कई अंद हैं, वहं दुकी संसार में अगयम के फंद हैं, गुरु को बिंद कर जानियें, गुरु को भगवान मान कर जानियें, और रहिए सबद समाए, और जो उ ये तो मकली जो पहले रादा सुम्यार ये धन धन सत्कुर्वार ये मेरे कोरी जूट बोला है इनको पता नहीं सब्द सब्द क्या होती है ये तन्यूकंद धुन सुन ले धुन और वो धुनते इस अंड और पंड के पार है सब्द सुरत अभ्यास का अर्थ है जो नाम आपको दिया गया उसका सिम्रन करते समें उसके उपर आपका चित जरूर रहना चाहिए कि तू क्या नाम सिम्रन करे है अपरमात्मा कहते हैं कह माला तो कर्मे फिरे और जीवा फिरे मुखमाही और मनुआ तो कहीं और फिर है ये कोई सुमंड ना ही सुरत निर्ट मन पवन को करो 71 यार सुरत मन पवन को और ये सब्द को जैसे आपको नाम दिया है कोई साइ मन तरजाफ आप करते हो आप का जो सुरत और सब्द का जो समाना है अब यहास है आप बोल के रहे हो आप जो अंदर अंदर सिमन कर रहे हो स्वांस का करते हो वो स्वांस का करते हो आप कौन से मंतर का जाप करे हो आपका उस पे चतर है वो सबद उसके उपर आप समाई रहो जो अंदर उस सबद का आपने उचारन किया उसके आवाज को सुनो, उस पर ध्धान रहे के बोल रहा हूं, और वोशे करें, गैडूमंतर, फुटापट, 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 मन कोई गूमंतर, ये को इस्टूमंत नहीं है, जिस अकसर को बोल रहे हैं, उस अकसर के ध्धुन पर, आवाज पर आपका ध्धान ज की नहीं पलपल ध्धान लगावे, गुरुदेव में ने तभी डंडोत पर नाम करें, और आप इदर उदर हो जाते हो, घर जाते हो, या अपने काम पर जाते हो, तो फिर मालक गुरुदेव के एक-एक, किसी परकार से भी परभावित रहें, उनके किसी भी कार्ण से पर भ भूलना पड़े हैं, जो पुन्यात्मा हैं, बुद्यमान हैं, उनके लिए ते इतना ही काफी है, कि ये ग्यान आज तक इस पर्थी पर कोई देरने वाला नहीं था, और ये अनमौल वचन इस दास के मादन से आपको परमात्मान परगट कराए हैं, तो आपके लिए एक वि तुलमा में, ये दास बगवान नहीं, लेकिन आजे इस पर भूगा है, उससे क्या होगा, कि जैसे आप जी परमात्मा की पास जाओगे, सबसे पहले वहाँ आपकी प्रिक्षा होगी, ये दास के रूप में परमात्मा तरकुटी पर मिलेगा आपने, और जैसी भावना आपकी यहाँ होगी, ऐसा ही अन्ते करण में वो जो काट्यों सभाव मिलेगा, तो वहाँ आपकी प्रिक्षा होगी, और वहाँ भी आप जैसे आज इस दास के साथ जोहर कर रहे हो, तो वहाँ भी ऐसा ही करोगी, बिट नैचुरल, और ये जी आज इस दास के सथान पर पर में इश्वर होते हैं, और रहे हो एक सो बीस वर्ष रहा के चलेगे चोंसुट लाग से सो एकासी में वो दानक कबीर रूप में परमातमारे जो लहार रूप में, लेकिन हमने उनको भगवान ना मन्या, बहुत से हमारे काम भी ठीक हो ही, मुर्दे जीवित करे परमातमाने लेकिन हमने उस मालक को भगवान नीमाना, यदि हम उनको परभू मान लेते हैं, तो यह समस्या उस एदन हलो जाती है, हमने उनको भगवान नीमाना, जिस कारण़ से आज तक हम उलज रहे हैं, और इस लिए परमातमा कहरे हैं कि गुरू जो मेरा संथ होगा, मेरा भेज़ा बैठे हैं और यहां बगवान आजा जिसके लिए भटक रहे रो रहे तरफ रहे हैं जिनों निराज ट्याग दिये घर ट्याग दिये उसके पाने के लिए और आज वो सामने हो तो आपका कैसा भुहार हो यह आपने सोचना है जिसकी जैसी सरदा जैसी वक्ती बढ़ गई जितना अंतैकर नर्मन हो गया उतना ही अधीक उसके तरफ लगाओ आपका होगा अब क्या बताते हैं सत्गुरु के उपदेश का लाया एक विचारे जैसत्गुरु मिलते नहीं ही जाते नरक दुआरे नरक दुआर मैं दूट सब करते खेचाताने उनसे कबो ना छूटता फिर फिरता चारूँ खाने चार खानी मैं भरमता कबो ना लगता पारे सो फेरा सब मेट गया मेरे सत्गुरु के उपकार यह पर बात है आप जी को बहुत बार इस दास ने महाबिल जैन जी की हिस्ट्री दिखाई है उन्हीं की पूस्तक में लिखा हुआ वो कितनी बार तो पसू बने कितनी बार वो कोई साथ क्रोड बार गदा तीस क्रोड बार कुटा और देवता बना सुरग में गया फिर आया फिर सुरग में गया फिर आया फिर नरक में गया राजा बना कितने कष्ट उठाए तो यहां परमात्मा कहते हैं जो सत्गुरू मिल गया है पूर्ण संथ मिल गया फिर ये बाईपास लिकाल देगा आपको ये सब दंजट मिठ जागा क्या बताते हैं कि सत्गुर के उपदेश का गुर्देव से लिए ग्यान का नाम का लाया एक विचार जैसत्गुरू मिलते हैं नहीं हम जाते हैं नर्क दौर नर्क दौर में दूट सब फिर करते हैं चातान है अब दरक में कि कोई आसानी से परविश कर जागा वहां कोई ना पढ़ता है नर्क में पुरा हाल हो रहा हा कारमा चली नो शड़े सब कुछ तो पिच्छ है यह यम के दूट यह उस यम राज के से पाई बाले लेकर चला है और सिद्धे मारन लठ जो को जिस तरह पसुन है फाटक में रोख्या करें नठा मार मार करें तो इनका यह उल्टे बागन वह पाच्छा जुन का सिद्धे बाले ठोक है य यह मरता नहीं समय प्राणी सुक्सम स्रील वह उटे बाज़ें रोख लठ मार मार करने उस नरक में पठके वह खेच चाता है नहीं होई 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 यहम दुआर मैं दूत सब करते खेचाताने उनसे कभो ना छूटता फिर फिरता चारूँ खाने वहां कश्ट उठाने के बाद कहते है फिर चुरासी लाखी उनियां में चारूँ खानें में यहां पसू पक्सी गदे कुते बनकर वह कश्ट उठाता है चार खानी में भरमता कभो ना लगता पारे सो फेरा सब मेटे गया मेरे सत गूरूँ के उपकारे अपना अत्माओं अगर आपकी भांग उत्रगी होगी ना इस काल की अग्यान की यह कोई छोटी बात नहीं है जो मालक में चार वानियों बोल दिया आज आपको जो जड़ी मिलगी सब पापों का नास करेगी आपको तुरा सी लाख यो नियों में नहीं जाने देगा यह परमात्मा कभी साहिब का जो सचा ग्यान और यो मंत्र है आपको कितना बाई पास ने काल दिया कहते हैं सो फेरा सब्मिट गया मेरे सत्गुर के उपकार ऐसे सत्गुर के बारे में कहते हैं साथ समंदर की मसीह करूँ लिखने करूँ बन राए दर्ती का कागज करूँ हूँ गुरु ने लिख्यों नजाए अब लिखना शुरू करो कहते हैं सारी पर्थवी का तक कागज बना लू पेपर और सातों समंद्रों की एंक बना लूँ, शाही बना लूँ और सभी इन पेड़ पौधों की कलम छोल छोल के बना के यानि एक एक पेड़ में कितनी कलम बने जाँ अर्बों, करोडों और कहते हैं उन सब को सारे जंगल की कलम बना लूँ और लिखने लग जाओं और ये पर्थ्वे जितना कागज भी एंड हो जा सातों समंदरों की स्याही बनकर भी ये सारी खतम हो जा और सारी कलम गिस जा पूरे जंगलों की तो भी गुरु जी का ये उपकार लिखा नी जा सकता अब एक उत्ते का जीवन क्रोड जीवन एक उत्ते के गधे के क्रोड जीवन और वो आज बाईपास कर दिये प्रमात्माने कभी जी ने कहते हैं सत्गुरु के सजदा करूं करम छुटाए कोटे ऐसे सत्गुरु की जो जंदा करें फिर जम तो उडएंगे ओठे ऐसे संद की और जो नंदा करते हैं नंदा करते हैं कहते हैं उनको यम के दूद उनके होट फोड़ेंगे होट फोड़ना में इतने क्रोड़ीत होकर पीटना के कहीं भी लगए यह ने देखना इसके लग कहा रहा है